हेलो स्टुडरंट्स मी शिवानंदक शिर्शागर यावर्षी बी एसी थर्डी अर्चा जो फिजिक सा सिलेबस आहे मी तुम्हार यावर्षी शिकोना रहे सिलेबस स्टाट करना चाहा ऊदर ये एक जंड्र डिसकुशन आहे आपन अजया करना आयूंदा अपन एक्चेल सिलेबस स्टार्ट करों वससे क्या अपने आममाईता है अपने ये पासफ़स फिस्टर आहे त्याला दोन थे नद्ही पेपर आहे दोन प्रैक्टिकल पर आहे यानि एक स्किल साथ्षिसाइग पेपर आए यह दोन थेरी पेपर साहित थेरी पेपर मादलने पहला थेरी पेपर मादला फ़ेला पेपर आए तो— D. a. c.ड. a. c.p. discipline specific compulsory paper quantum mechanics तो आपना स्टार्ट करना रहे हूत जो तुमारा कंपलसरी आए दुसरा जो आए तो इलेक्टिव पेपर आए एलेक्टिव मदे मग सॉलिड स्टेट फिजिक्स आए सोलार इनर्जी आए यानि आश्ट्रोफिजिक्स आए तर चाहो दर आपना था कॉंटम मेकैनिक्स हाथ पेपर क्यों थोड़के हाथ स्कॉर्स तुम्हाला या ठीकानि काठे उला गेला तर कॉंटम मेकैनिक्स आपन 11 तानी 12 मदे देखिल स्टेडी के लिला है त्या ठीकानि देखिला आपन जी माइक्रोस्कोपिक लेवल आए फिजिक्स मदली जी पूर्ण पन या कॉंटम मेकैनि कानिक्स आइ पारते प्रव हैं थ्यां माइकरोस्कोपिक वर्ल्स इंटौक्ट्ट करून देना साथी हाँ पेपर पर तुम्हाला या ठीकानि इंट्रडूस के लिला है कि वहां हाँ पेपर तेनी या ठीकानी च्वाइस के लिला है माइक्रोस्कोपिक वर्ल्ड मजे तेनी काई काया आला है तर आटम साहित मॉलीकुल साहित, आटमिक न्यूकलिया है, एलिमेंटरी पार्टिकल आहे या सरवान सा आप बैस जो कॉंटम मेकानिक्स मदे होतो तो तुम्हाला इंट्रडूस करने साथी क्यों फिजिक्स ये वेगिडिस लेवल या ठीकाना उन्सालू होते जी आपन या पेपर मदे पाना रहोत तस पायला है तर गौंटम मेकानिक्स सा फाउंडेशन आए कि मिस्ट्री आनी फिजिक्स मदे आसनारे जेका आडवांस कोर्से साहे ते कोर्से करने साथी क्ऌंटम मेकानिक्स ये नापने लगर जेचा है quantum mechanics study करता स्थान तुम्हाला बरेज गुष्टी नॉलेज होईल जा सकी calculus आहे मंज़ा साथ calculus मध्याता पहो आपन कुटले-कुटले equations आहे derivations आहे त्यांतर वेव थेरी आहे modern physics स्था तुम्हाला आठीकान इंट्रोड़क्शन होई कि वहां बरेज टेज लेटरस नरे टर्मस तुम्हाला आठीकानी समझती आता quantum mechanics actual काया है quantum mechanics से definition आपन काय संगतो हो आपन mechanics study के लिए पर बराएं परन्तु quantum mechanics जाय विडिस मुझे तोड़के इनिवेंट जाले कुटले काया experiment पसुनते इनिवेंट जाले क्यों कुटून ते इनिवेंट जाले ते देकला आपन पूट डिसकस करना रहो पन तेच्छा आग उदर what is quantum mechanics आसा जर वी चारला तो तुम्हाला थोड़क्या संगता आला पाईजे it is a physical science dealing with behavior of matter and energy on the scale of atoms and subatomic particles कायमनले मी quantum mechanics मंजे काया है तो physical science आए जे कश्यच आप बैस करते तर matter अनी energy जे एक मेकाशी related आए तो परन्तु है study करता सता ना या चाजो scale आए हाका साहे microscopic हाहे मंजे atomic level लाहे कि माँ particle level लाहे परोबरा है तेला मने तो आपन quantum mechanics यह चाप आप ती अनकीन बोला है जलतर आप लेला आसा पन सांगता है कि it is the foundation of several related disciplines including nanotechnology, condensed matter physics, quantum chemistry, structural biology, particle physics and electronics हे जे कहाई में आत्ता discipline में थोड़के subjects हे जे कहाई में आत्ता घेतले nanotechnology आशेल क्योवाँ quantum chemistry आशेल क्यों बाईलोजी आशेल पाई टिगल physics आशेल इलेक्टोंग्यों आशेल या सर्वान्चा foundation क्योवाँ बेस हाँ quantum mechanics साहे तुम्हाला जर एचा मदे involved आशनर एडवांस कोर्से साहे पुड़ुचे तुम्हाला शिकाई चास्ते तुम्हाला quantum mechanics यह गरजे चाहे तुम्ही physics मतला कुटला ही एक कुटली ही साइड जसे की solid state physics आए क्या कुटली ही तुम्ही च्वाइस करा आश्ट्रोफीजिक्स च्वाइस करा न्यानोफीजिक्स च्वाइस करा material science च्वाइस करा तुम्हाल त्या ठीका नी quantum mechanics हा subject आश्टनार मंजे आश्टनार अन तेची शुर्वा तुम्हाला third year ला होते प्रतेक इन्वसेटी मते third year ला quantum mechanics तेन दिलला है हानी quantum mechanics सा एकदम बेश आप लला या fifth semester ला पाइसा है quantum mechanics हेज नावा है मैक्स बॉर्न या संट किश्णार शुर्वा तिला ला दिललेगेला 1924 मते मैक्स बॉर्न 1924 मते पहलांत है नाव दिलेगेला quantum mechanics हाथा quantum mechanics टड़ी करता असतना आपन आपले लेकुन चारिंग साहेथ जैचा मते particle properties of waves सेकंड है स्क्राडिंजर्स equation तें तो थर्ड है applications of quantum mechanics और फोर्थ है quantum theory of hydrogen या आपन स्टड़ी करना रहूत यह सें तरजा तुम्हा second paper आए मज़े paper 13 जैचा मदे solid state physics आ है solar energy आ है आनि astrophysics आ है आता quantum mechanics हा मज़े तुम्हाला महीत आ है सांगे जी गरज ना ही quantum mechanics हा कुटला लेवल ता सब्जेक्ट आ है कि वहाँ एची लेवल काया है यह से मज़े इन्होर्ड आसनर जो knowledge आ है कि वहाँ derivation साहित मोट मोटे ते कश्या पदती चाहित क्यों थेरी जी आ है ती कश्या पदती चाहित त्या मोड़ो यह चैसी एचा सोबत एक तीनी elective paper आपला दिल ला है तर तो elective paper solid state physics ssp solar energy and astrophysics या तीनी पर की एक चोईस करा इस आ है solid state physics जोर आपन पाहिला गेला तर ही दिकिल एक हादी के लिए complicated subject आ है विज थोड़के आउगड़ा है मुला तरी चाले लिए अमझे आउगड़ आक्चुन तो आउगड़ ना ही परन्तु quantum mechanics सोबत ते जाब्यास करना थोड़ जड़ जाए तैसे अंतर है solar energy आनी astrophysics आ आप जाला आई काहला आनी पाहला ठीक है ते जामदे प्रत्यक वेक्तिला astro man लिखता चामदे एक प्रकर्ची आवड निर्मान होते परन्तु actual जाए इस तुमी ते जामदे इन्वर्ड आसनेरी जी theoretical information आहे जै mathematical calculation आहे है जाए विज तो माला actual linear ची वेड़ जड़ जाई न आन्य ठरवा कि या तीन पर पकी solid state physics solar energy आनी astrophysics पकी कुटला पकीपर आतुमारा शोपा जाई तरसे लिए बस तुमारा टमिचा गरूप और ती आहे तो तुमी पहा ते नोसल तुमारा तैम उदे कुटला पकीपर शोपा वाड तो तो तुमी चौछ स करा त्यां तर आपन देखरू पन्ते चागो तर आपन quantum mechanics start करना रहुत तो quantum mechanics मद्यचे आपले पहले युनिट आ है फॉर्स्ट युनिट पार्टिकल प्रॉपर्टिज ओफ व्योज पार्टिकल प्रॉपर्टिज ओफ व्योज ते आपन यह ठीकानी start करना रहुत अथा आपले आला महिता है matter dual nature है एक wave nature अंदुसरा है particle nature बड़ोबरा है एक wave nature अंदुसरा particle nature जे आपन 11 मदे study के लिला है classical mechanics मदे आपन आसा कंसिडर करतो कि electromagnetic wave इक आया है एक wave आहे आसा कंसिडर करतो electromagnetic radiation है एक प्रकारची wave आहे यह आपन पातो classical mechanics मदे परणतु आसा अपज़र जाल कि electromagnetic wave ही small packets मदे divide दल लिया है और त्या प्रत्यक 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 आपन कांसिदर क्वांटा समन्तो आन त्याला एक प्रकारची energy आहे वाज यह आचारत यह ठीकानी quantum mechanics थोड़का इतुन quantum mechanics start होते मदा तरी चालेल quantum mechanics नो यह ठीकानी classical mechanics ले एक प्रकारची चैलेंज केले classical mechanics मदे जयोड़काई theories होते है जयोड़काई assumptions होते त्या सरवन्ना खोट ठरोला समन्ते ना नहीं परणतु यह ठीकानी matter ला dual nature आहे है इता सिद्ध जालें अन्यंतर मग dual nature आपन कंसेडर करतो classical mechanics study करता सताना wave nature आनि quantum mechanics study करता सताना particle nature इलेक्ट्रो मैगनेटिक वेउज है कि इलेक्ट्रो मैगनेटिक वेउज मदे पार्टिकल साहे यह का सदिता जो most famous experiment आहे तो आहे photoelectric effect जो आज आपन study करना रहोतो यह चाहा मदे आगो दर actual experiment का सवर किंग करतो कि वहाँ experiment यह theoretical information काया है नंतर जे आप लेला exam साथी मातवाचा है ते मंजे टेची diagram आनि observations टेचे काया है तो बरबरा है नंतर मगा आपन quantum theory of light मदे Einstein न तेच observations एका टेचे equation तुरू कशे प्रूव के लिए ते दिकला आपन पान आपन आज आगोदर आपन photoelectric effect मंजे नेमकर काया है ते आपन बगना रहोत बगाए गड़ा या ठीकान एक आशाक पत्रती ची फोटो सेंसिटीव प्लेट आहे पुरू बढ़ा है कि एक फोटो सेंसिटीव प्लेट आहे समझा फॉर एक्जांपल sodium surface आहे कि वहाँ sodium metal ची ही फोटो सेंसिटीव प्लेट आहे ह्ट्ज ना वाद आजव साइंटिस्ट होता actual invention कुट्ण सुरुवात जाले हर्ड्ज ना वाद आजव साइंटिस्ट होता है हिंदिश हर्ड्ज या साइंटिस्ट की spark gap मदे electricity flow होते स्पार्क ग्याप मंज़े का है यह अठिकानी सम्चा क्यात्रोड आहे अठिकानी आनोड आहे यह दोगांचा मदे एर मीडियम प्रजेंट आहे तरे देखिल यह दोगांचा मदे इलेक्टरिसिटी फ्लो जाली भर्राये तियानो एहदर आहे वड़ी कुट लह प्रकार चे साव काड़ी आए प्रकार चे लेल नहीं किए यह उठिकानी काली नहीं वरत्तो और स्ंटिस चे होते त्या स्ंटिस्त ने इस टाडिकेला त्या आसर स्थी सुनाला कि यह इवडिस फोटो सेंसेटीव मटेरिल वर गुड़िट एक पर्टिक्लर फ्रिक्वेंसी ची लाइट इंसीडेंट होते त्या मेटल सर्फेस मदून इंसीडेंट होतात। काईमल ने पर आतेक वेले संक्तमी वागा एक फोटो सेंसिटिव प्लेट आहे या फोटो सेंसिटिव प्लेट वर्ती जाए ये वेडिए एक पर्टिक्लरब्ट कर्वेंसी ची लाइट इंसिडेंट होते आने photoelectronics मन्जेकाई है जो इमिट जाले इलेक्ट्रा नस आ यहात्ट यह लासे मंतो Предक्प आपन photoelectron से दैने actual कहा होते हैं यह ठीका निह आ प्ले लम अमैता है light radiation मन्जेकाई है electromagnetic wave आहे बढवबरा है electromagnetic wave स데ठ आपन particle nature जाए study करतो तया वेड़ेश electromagnetic wave is made up of large number of particles बरो रहे, electromagnetic wave ही मी तुमाला मागाई सांगितला classical mechanics मदे electromagnetic wave आ है बरो रहे, light मंजे काया है, electromagnetic wave आ है अनि या ठीकानी काया है, त्याला particle nature है quantum mechanics मदे बरो रहे, मगाता, इता आपन काया consider के लिए light radiation जाहेद या light radiation मदे number of काया है, quantas आहेद के वा number of particles प्रेजेंट आहेद त्या प्रत्यक पार्टिकल ला एक प्रकरची energy आहे, त्या energy है अपन H is equal to H new, या equation न दिनोट करतो भेर, H is known as planks constant and new is the frequency of that wave, बरो बरो रहे, मगा हाजो photosensitive surface आहे या आपन फोटो इलेक्ट्रांस इमीड जाले, त्या आपन फोटो इलेक्ट्रांस इमीड जाले या आपन फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, है जा आपन पाहिल है, आपन 11 के माट पे इलेक्ट्मद है, आपन स्टडी के लला है या ठीका निकसा है, बगाद, एक evacuated glass chamber आहे, क्यों ग्लास ट्यूब आहे, मैं या ठीक आट्रा करतो है एक evacuated glass ट्यूब आहे आपने आला फक्त एक समझ लाजा, प्रिंसिपल काया है, फोटो सेंसेटिव मटेरियल चा सर्फेस वर जाय वेडेस, एक पर्टिकुलर फ्रिक्वेंसी ची लाइट इंसिडन्ट होते है, त्या वेडेस, या मटेरियल मदोन क्या हो या सर्फेस मदोन काय होतात् इलेक्ट्रॉस इमीट होतात् बीतमाल सांगित स्काद की है प्रत्ते ranging और इनरजी ईड़ोँ गेट फो टोड़क़्ाइत काय करतात त्या सरफेस मदधे प्रेजेंट त्न रहा है this appears as a kinetic energy of photoelectrons मझे थोड़के त्या energy सा used as a kinetic energy मुन करता मझे थोड़के ट्रेवल करने सा ठीका या direction ला अथा actually इतका होते या ठीका निकसा आहे बगा हे तुमची photosensitive plate आहे क्यों photosensitive material आहे हाँ actual तुमसा या ठीका नि anode आहे मझे इतक positive charge आहे आनि इकड़े बज़ोला क्या थोड़ा है इकड़े निगेटिव चार्जा है आप जाला माहिता है electric current हा इलेक्ट्रोंस है positive to negative आशे कदी flow होता चर समझा आपन battery पाहिली एक oh mix circuit तर आपन चोईस केल oh mix circuit चेब आपती मदे या तुमसा external source हा है या ठीकानी जावेस बैटरी discharging आसते बरवर है electric current जावेस फ्लो होता है तो तो इलेक्ट्री करन्था का सफ्लो होतो positive to negative outside the battery बरवर है इनसाइद बैटरी का सफ्लो होतो negative to positive बरवर है जावेस बैटरी तुमसे कशिया है discharging आहे discharging में आप्ट्री करन्था positive to negative आसा फ्लो होतो बरवर है इनसाइद बैटरी का सफ्लो होतो negative to positive आसा फ्लो होतो electrons कशिया फ्लो जाले पाई electrons आप्ट्रों आप्ट्री आपोजिट फ्लो होता है मनझे थोड़के आत आसे पोदे देना positive to negative या direction ला या ठीकाने अपने इलेक्ट्राँ सेम तोसे फ्लोह तिल पॉजिटिव टू निगेटिव या चामादे एक्स्टरनल सरीकिट जया है या चामादे काया काया कनेट के ला है तो इते एक वैरियेबल पॉटेंशिल डिफरंस सोर्स हा है या धोन प्लेट चापॉटेंशिल डिफरंस मेंडेन करना साथी वैठीकाने एक शोर्स या चाइक्च के लला है ती मैजर करना साथी चाही ओल्टमिट राहे खलचा बाजूला इते एक बैटरी चाही चामादे के लिए है हाई पोटेंशिल बैटरी ते चंद रहा ठीक है निए एमिटर रहे बगाता प्रत्वी कुछ सांग तुम्हीं काई का बोल्डूं यह चमदे काई काया है एक इवैकुएटिड ग्लास चेंबर रहे इतनल बैए एक प्रकरशी विनडवा है मलते चालेल इतनल लाइट रैडियेशन इंशिडन्ट होता है दोन इलेक्त्रोड साहित आढानोड याठीका निहा है जैथोड ज़हाef लाइट राडिेशन्स या आनोड वरती इंसीरन्ट होतील कि या लाइट राडिेशन म दाशनारें ज़ह फोटोन्स तौन्स तेन्ची हैंटर अनरजी टोटल अनरजी इतर या सर्फेस म दे प्रेस असनारएं तुटल अन्य इनर्जयट्रुश्ंट ये प्रकार चनाओके। समझा या ठीकानी पढ़नारे जी light radiation साहे ते चीजी frequency आहे कि frequency का particular frequency प्रेक्षाजर कमी आशेल तर त्या ठीकानी photoelectrons इमिट होनार नाहे त्या frequency ला कायमनतो आपन threshold frequency आ समनतो new knot याचा प्रेक्षाजर समझा कमी frequency ची light याचा वरती incident होता सेल तर इतुन photoelectrons इमिट होनार नाहे आन्ति इया डारेक्षाजर ला ट्रेवल करनार नाहे त्या या डारेक्षाजर पाहिला पंतर इतका है cathode त्या वरती चार्ज को टला आहे निगेटिव चार्ज आहे तर देखिल इलेक्ट्रोंस इया डारेक्षाजर ला ट्रेवल करता है बड़ो बड़ा है जा आरत इलेक् आमोंट आफ एनरजी लागेल करन आप चला महीता है कि निगेटिव औन निगेटिव काया सते रिपल्शन फिरो इलेक्ट्रोंस यह डायरेक्शन ला ट्रावल करनार नाहीत तेचा मुड़ो एया ठीकानी इंसिडेंट होनारे जो फोटोंस आहेत त्या प्रत्तेक फोटोंस च जी फ्रिक्वेंसी आहे ती फ्रिक्वेंसी फ्रेशल फ्रिक्वेंसी पेक्षा जासता श्लीपाये ज़े तरस त्या photoelectronics छी कायनodes गेरजी आसे आल जंजल ईलेक्टिक करन ध्या साने टीक आनी लाप उन्वाबहानि यह ठीक्वलो छिघ हाला actual सेमाधे दोन इलेक्टर साहेद एक एनोड आहे एक क्या थोड़ा है एनोड मुन आपने आठीका नी एक फोटो सेंसिटिव प्लेट ही उज के लिए है और यह आशाइड लाग आया है निगेटिव वी चार्ज इलेक्टर मेंजे क्या थोड़ा है गर वर एक्स्टरनल सरक्ट म लिट्वाव challenges किकला कोच अर्व मिल्ली आम्पयर प Apa सो क्यूंत फोटो सेंसिस्टीव प्लेट आधे पोटो सेंसिटीव प्लेट वर्क 125 लाइशन但 इंशरन होती तो या फोटो सेंसितोड प्लेट मधुन् cooler इमिथ होता था था या इलेक्ट्र्ऌंश लबड़ पन फोटो इलेक्ट्परण से समएं तो या इलेक्ट्रनला जी एनरजी मलते थी खेव फोट्章 फोट्रॉन्स फोट्बशन तेन ची एंटाइर एन्र्घी यह च नू यह उदी टोटल एन्रजी काय करतात तया इलेट्रोंस ला ट्रांस्मต करतात किया एंडहर करतात तया इविह चे अजा एन्रघी सा यूयुज तया इलेक्रोंस शोताला या मेतल सर्फेस पासों फ्रीकतरन साथी करतात आनि remaining part of energy kinetic energy मुन यूज किल जाते आनि आवे सकाइविल याठेकने electrons याडरेशनला flow होतील आनि या circuit मदे कि माँ एक्स्तरन circuit मदे electric current flow होतो आता या चावर बेस्ट असमेरे observations आए ते तीन observations आपले साथी मात वच्या है तो ते आपले कुटले आए ते आपन one by one study करू first observation आए there is no time interval between the arrival of light at a metal surface and emission of photo electrons पहला observation काया है कि या metal surface वरती light incident या instant ला होते याला आपन instantaneous effect आसे देकल मनतो 10 to the power minus 9 second या उड़ा वेडा मदे यहाँ effect start होतो light पड़ला पासुन आता ही काया है तर आपली एक लिमिट आए experimental accuracy ची 10 to minus 9 second पेक्षा चा कमी वेडा आपन major कुरूशे कत ना ही मन्जे one nanosecond पेक्षा ते आपन हाट time consider के ला actually चे पेक्षा देकल कमी वेडा मरे यहाँ effect start होता सेल बगा काय सांगित ला पहली पहला अप्ज़रोशन दना काय दिशनाल कि ज्या इंस्टन्ट ला त्या metal surface वरती light incident जाली त्या इंस्टन्ट ला त्या metal surface मदून photoelectrons बाहर पड़ले ज्या इंस्टन्ट ला photo sensitive material वरती त्या photons के वाँ लाइट वेव क्यों light electromagnetic wave इंस्टन्ट ला आप त्या इंस्टन्ट ला photoelectrons emission पहला मेंडाल हाज़ पारटा है जुमित माला आता सांगित ला first observation कि 10 raise to minus 9 second यावड़े वेडा मदे हाँ photoelectric effect आप ला पहला पहला मेंड तो कि वहाँ instantaneous effect आपन 12th मदे के study के लिला है एचा पुड़े जाउन जर BAC चले वाला जर पहले समला तो तेनी आप लेक एक extra information या ठीका नी आप लेला पानगर जाज़ती संगित लिलतेनी काया है पगा detectable photoelectron current results when 10 to the power minus 6 watt per meter square of electromagnetic energies absorbed by sodium surface हाजो sodium surface आए या sodium surface ने 10 raise to photoelectric current हाप लेला कदी पाइला मिलाला जय वेड़ेस 10 raise to minus 6 watt per meter square EOD energy electromagnetic energy त्या sodium surface ने absorb के लिए त्या चवेस आप लेला या ठीका नी ammeter ना photoelectric current आखोला कायमन लबगा पर तेक विले संतोमी sodium metal surface ज़ा पनी या ठीका नी कंसरेकेला होता त्या ठीका नी 10 raise to minus 6 watt per meter square 1 meter square वर्ति कमी 10 to the power minus 6 watt ये उडि solar energy जय वेड़ेस इंसिदेंट जाली क्योंवा electromagnetic energy इंसिदेंट जाली त्या चवेड़ेस ammeter ने electric current डाखोला क्योंवा त्या चवेड़ेस ammeter मदे आप जाला electric current डिटेक्ट जाला या चारत असा होतो जर समझा आपन कंसरेकेले sodium ची एक layer समझा sodium ची एक sheet आहे कसी rectangular sheet आहे या sodium ची शीट मदे लिज़ेट वर्ची जी level आहे वर्ची जी layer आहे त्या layer ची thickness समझा आपन गितली equal to one atom त्या layer ची thickness की दी गितली आपन equal to one atom आनि area की दी गितला one meter square एक आपम ची thickness जेओड यसते त्याओड या thickness ची आपन एक layer कंसरेकेली आन त्याचा area है one meter square जर आपन आशा पद यवड़ा जर भाग आपन एका दिया sodium surface चा कंसरे केला तर यह चा मदे present आसनारी जे atoms आहेद ते atom आहेद 10 to the power 19 atoms यह उड़े atom यह उड़े एरिया मदे present आसतत ज्या लेयर चा एरिया वन मीटर स्क्वेर आहे अंते तिकनेस की तिया है वन आटम यह उड़े आहे बनोब आहे तो तेनी काई सांग इतले कि जाय वेड़ेस यह उड़े एनरजी तो लाइट एनरजी इंसिदेंट हो तेया वेड़ेस प्रत्यक तेया वेड़ेस प्रत्यक आटम न जी अब्जार्ब के लिए एनरजी आहे तिकि ते आसेल 10 to the power minus 25 यह उड़िया सेल काया मन लबगा प्रत्यक वेड़ेस संग्तों कन्फिज होनागा काय सांग इतले में तुम आला हाँ यह काया है एक लेरा है काश्या ची सोडियम सर्फेस ची बड़ब रहा है यह चा एरिया है वन मीटर स्क्वेर बड़ब रहा है यह ची थिकनेस की तिया है इकवल तु थिकनेस ओफ वन आटम आणि यहासा एरिया है वन मीटर स्क्वेर आणि यह जाय वेड़ेस यह चा वरती हीजी का हीजी का लाइट इंसिदेंट होना रहे ति लाइट इंसिदेंट जाला है इस नंतर यह चा मदे प्रत्यक आटम हाँ तेन तु दू पावर न माइनस 25 वैट यह उडिज एनर्जी का अगरेल थोड़का अब्सॉर्ब करेल मंजेबगा काय साइं इतलो प्रतिक है संगतों तेने का साइं इतलों सोडियम सर्फेस जो आहे सोडियम सर्फेस वरती पढ़नारीजी एनर्जी आहे ती एनर्जी यह वन मीटर स्क्वेर यह व इनर्जी आहे थी 10 to the power minus 25 Watt EOD आसेल और यहा रेट नजर समझा प्रत्यक अटम एनर्जी कलेक करत रहेला क्यों आक्विल में आक्विलेट करत रहेला तर त्याला एक मन्त लागेल जोल पास एक मन्त लागेल किती 10 to the power minus 6 Watt पर मीटर स्क्वेर EOD एनर्जी आक्विलेट करने साथी क्यों गोला करने साथी त्या आवेलेसर यह आमेटर मदे काविल फोटो एलेक्ट्रिक करन्था डिटेक्ट होई पर त्यक्विलेस सांतो सोपय भाचे मादे निकाई सांगेतला ता परेंथ आपन जो फोटो सेंसिटिव माटरियल कंसेडर केलला है सोडियम त्या सोडियम चा वन मीटर स्क्वेर वर वन मीटर स्क्वेर वर 10 रेस टु माइनस 6 Watt यह उडी एनर्जी यह उडी इलेक्ट्रोमागनेटिक एनर्जी जा एवडेस इंसिडन्ट होई त्या चवेडेस हा तुमसा आमिटर काई करेल रिडिंग दाकवेल मैं थोड़के त्या ठीकानी इलेक्ट्रिक करने शोग करेल मागाता यह उडी एनर्जी थोड़के एक्विलेट करने मजे आपन समझा प्रैक्टिकली कंसिडर केले ठीकानी कि तुम्ही त्या सोडियम सर्फेस सा एक वन मीटर स्क्वेर यह उड़ा एरिया गेतला एक एक लेयर गेतली आपन वर्चा बाजोची जा लेयर ची थिकनेस कितिया है इक्वल टू वन आटम आहे यह चा और ती जो इंसिडेंट जाले तर यह चा मदे प्रजेंट आसना रेजे 10 to the power 19 यह उड़े आटम साहे त्या आटम पई कि प्रत्यक आटम ला मेलनारी जी एनरजी आहे ति कितिया है 10 रेज्टू माइनस 25 वैट यह उड़ी आहे बड़ो बड़ा है मजे एक आटम त्या वर्टी आटम जर यह उड़ी एनरजी कोडा करता सेल तर यह रेटन तर यह का मीटर स्क्वेर सर्फेस एरियाला 10 रजटू माइनस 6 वैट पर मीटर स्क्वेर यह उड़ी एनरजी आक्युमिलेट करने साथी जोड़ पास एक माहना लाग तो यह तर पहला अब्जर्वेशन आहे ठी को फ्रिक्वेंसटेंटोल्च राटमाग यह पास नं द्युमिलेट प्रिक्वेंसframes फ्रिक्वेंसियाल इम्र्फेसींदोल्चोन अAYा है ब्राइत लाइट मों इंटस बीम धिश्यमिलेट कर यह शाल आज स्टाहिक सब्सक्रेशां कल्यक्रिक और कंद ही यंपर 12 विशह म एक आतरीज करहें, फोरीक्ट ल्हक्तकिक evidentि यदिक में तों ? योरी मतेजनि venture in make it whole और आटिज Lawrence को सब्सक्राइब निकाधेता है य nhưng फोर्ट में खाल्य कांग व्म defence रहें ज़ेकिन ritual in make it whole , जोली षय में जाता है लोग आत्षे ringing तिक में आइतों ? जयोडा इंटेंसिटी जासत ते ऊड़े त्या ठिकए नहीं इनल्द फोटो इलेक्ट्रोंस इमिठ होना रिशांगे कैंके जासत असल अनि तोनी साही ठिकए शेम फ्रिक्वेंसी मंजे का है समझा तुम्ही इंटेंसिटी कमी के वाड़े जासत के लिए दोन बीम घेत लिया, एका बीम ची इन टेंसिटी जासता है, एका बीम ची इन टेंसिटी कमी आए, पर उन्तु फ्रिक्वेंसी सेम आए, तो यह ठीकन तुम्हार आसा दी सेल की इतुन इमिट होना रजी फोटो इलेक्ट्रॉन साहे, तो प्रत्य फोटो इलेक्ट्रॉन चीज किनेटिक एनरजी डिपेंडाहें है चलक रा सेंट अब्दर्वेशन है है कि जाओड जाओड इनसिद्ध राडिशान चीप्रिक्यों जाओड जासता सेल 262 फॉर्टोंस करेंटिक एक अप्धिक्रांची काईणिक अनरजी काईगस यासता सेल मुनना पल वीब ज्वायर या सिक्वेंस मज़र पाहिला वीब ज्वायर वायलेट, इंडिगो, ब्ल्यू, ग्रीन, येलो, ओरेंज आनी रेड याचा ज़र आपन पाहिला तरह याचा मते आप लेला माहिता है वेवलेंद रेंजस फ्रॉम 400 नानोमेटर टू 800 नानोमेटर आशापद रेंजस वेवलेंद वहरी होते है आने आप लेमाहिता है वेवलेंद आनी फ्रिक्वेंसी या कशायत एक में कला इन्वर्सी प्रपोर्शनल आहे परबराए जवड़ी फ्रिक्वेंसी जासते वड़ी वेवलेंद कमी आसते है तर पहिला आपन तो रेजी वेवलेंज सरवात कमी आए ऐची फ्रिक्वेंशी सरवात जासता सेड या डायेक्शनला काईविल प्रिक्वेंशी कमी पमी हो जए तर निकाय सब्सक्राइब चला ब्लीव लाइट जी आहे त्याउनि इमीड हो न्य ट्यों इलेक्ट्रीड सहल त्याइड थो अधिर का में ऐद्ध की सम्पर एनेर है इसी पोस通 यह चाहा मदे फक्त आप तो फोटो इलेक्ट्रिक मंजे का है तो थोड़का प्रिंसिपल समझ नगर जेच हो तो अनि हे तीन अब्जर्वेशन उद्या परत एक्विएस तुम्हाला या फोटो इलेक्ट्रिक छे तीन थेरोट एक्स्परिमेंटल अब्जर्वेशन साहे ते परत एक्विएस रिवाइज करतो अन्तेचन अन्तरमत आपन क्वांटम थेरी आफ्लाइट स्टार्ट करू याचार जव तुम्हाला का याड़ जना सेल तुम्हाला परत एक्विएस तुम्हाला याचार वर्ती वीडियो मीत आयार करतो आनी परत एक्विएस शेर करतो ठी है यह तेगा यह तेगा यह तेगा थम अपन थेंक यू